Hello friends, welcome to best English classes. मैं हूं प्रतीक तंवर और आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि American इंग्लिश और ब्रिटिश इंग्लिश में क्या फ़र्क है। यानी यूनाइटेड स्टेट्स और यूनाइटेड किंगडम में जो इंग्लिश बोली जाती है उसमें क्या डिफरेंस है। दोस्तों, आमतौर पे तीन तरह के डिफरेंस हमें देखने को मिलते हैं। एक तो स्पेलिंग्स का डिफरेंस, अमेरिकन्स कुछ और स्पेलिंग यूज़ में लेते हैं और ब्रिटिश कुछ और। दूसरा डिफरेंस है कि कुछ शब्दों को American लोग अलग बोलते हैं और कुछ शब्दों को ब्रिटिश लोग अलग बोलते हैं, यानी उनका प्रोनाउंसिएशन अलग होता है, उनका उच्चारण अलग होता है। और तीसरी बात यह है कि American और ब्रिटिश लोग एक ही चीज़ के लिए अलग-अलग शब्दों का प्रयोग करते हैं। जैसे किसी पर्टिकुलर चीज़ को American लोग कुछ और बोलते हैं और ब्रिटिश लोग कुछ और बोलते हैं। तो यही हम सीखने जा रहे हैं। वैसे इस वीडियो में मैं आपको स्पेलिंग्स का डिफरेंस बताऊंगा, वो भी जल्दी-जल्दी और सिर्फ इंपॉर्टेंट वर्ड्स। तो आइए शुरू करते हैं। आज का पहला वर्ड है वेपर। वेपर यानी भाप या वाष्प। अब ब्रिटिश लोग इसकी स्पेलिंग लिखते हैं V A P O U R और अमेरिकन्स लिखते हैं V A P O R, right. इन्होंने यू का यूज़ नहीं किया है यहाँ पे। अब यही पैटर्न हमें बहुत जगह देखने को मिल रहा है। जैसे नेक्स्ट वर्ड है कलर। कलर यानी रंग। तो ब्रिटिश लिखते हैं C O L O U R और American लिखते हैं C O L O R. Next है savour, S A V O U R. Savour यानी स्वाद, टेस्ट। और American इसकी स्पेलिंग लिखते हैं S A V O R. Next है rumour, R U M O U R लिखते हैं ब्रिटिश और R U M O R लिखते हैं American. रूमर का अर्थ होता है अफवाह, कोई कही सुनी बात। नेक्स्ट है ह्यूमर। ह्यूमर यानी मजाक। अब ब्रिटिश इसकी स्पेलिंग लिखते हैं H U M O U R और American लिखते हैं H U M O R. Humour, आपने सुना होगा you have good sense of humour, आपके मजाक की समझ अच्छी है। नेक्स्ट है ग्लैमर। ग्लैमर यानी चकाचौंध, जैसे फैशन की चकाचौंध। तो ग्लैमर की स्पेलिंग ब्रिटिश लिखते हैं G L A M O U R और American लिखते हैं G L A M O R. है ना बिल्कुल आसान डिफरेंस। अब यही पैटर्न हम आगे भी देख रहे हैं। नेक्स्ट है labour, L A B O U R. Labour यानी श्रम या श्रमिक यानी मजदूर या मजदूरी, दोनों के लिए यही वर्ड काम में आता है।
इसके अलावा लेबर का एक अर्थ जो प्रेगनेंसी के दौरान होने वाला दर्द होता है, उसे भी हम लेबर पेन कहते हैं। और जिस कक्ष में प्रेगनेंसी होती है, उसे हम लेबर रूम कहते हैं। तो लेबर शब्द का प्रयोग वहाँ पर भी होता है। देखिए स्पेलिंग्स में क्या अंतर है। ब्रिटिश कहते हैं L A B O U R और American इसे लिखेंगे L A B O R. Next है आर्मर। आर्मर यानी कवच, जो रक्षा के लिए कवच होता है उसे कहते हैं आर्मर। अब ब्रिटिश स्पेलिंग है A R M O U R और American स्पेलिंग है A R M O R. Next है फेवर। किसी का फेवर लेना यानी उसका पक्ष लेना, या किसी पर कोई फेवर करना यानी उस पर कोई एहसान करना। अब फेवर की ब्रिटिश स्पेलिंग है F A V O U R और American स्पेलिंग है F A V O R. Next है honour. H O N O U R British spelling है, इसका अर्थ होता है सम्मान, और American स्पेलिंग है H O N O R. Next है नेबर। नेबर यानी पड़ोसी, N E I G H B O U R, ये है ब्रिटिश स्पेलिंग और American स्पेलिंग है N E I G H B O R, neighbour. अब यहाँ तक हमने देखा बिल्कुल एक जैसा पैटर्न था, बस American स्पेलिंग्स में वो यू का यूज़ नहीं कर रहे हैं। नेक्स्ट है क्लब। अब क्लब तो आप लोग जानते ही हैं, ब्रिटिश लोग इसकी स्पेलिंग सी से स्टार्ट करते हैं, सी एल यू बी, और American इसकी स्पेलिंग लिखते हैं के एल यू बी। नेक्स्ट है चेक। चेक की ब्रिटिश स्पेलिंग होती है C H E Q U E. जैसे चेकबुक होती है बैंक में, आपको पता ही है, तो ब्रिटिश स्पेलिंग है C H E Q U E, पर American इसकी स्पेलिंग लिखते हैं C H E C के। वही स्पेलिंग जो किसी चीज़ को चेक करने के लिए काम में आती है कि ये सही है या नहीं, वही स्पेलिंग वो बैंक की चेकबुक के लिए भी यूज़ में लेते हैं। नेक्स्ट डिफरेंस है जो ग्रे कलर होता है उसकी स्पेलिंग ब्रिटिश लिखते हैं जी आर ई वाई और American लिखते हैं जी आर ए वाई। ऐसे ही इंक्वायरी, पूछताछ, उसकी स्पेलिंग ब्रिटिश लिखेंगे E N Q U I R Y और American लिखेंगे I N Q U I R Y. तो ब्रिटिश स्पेलिंग में आएगा ई और American स्पेलिंग में आएगा आई। नेक्स्ट है mould, M O U L D, mould यानी सांचा। सांचा जिसमें आप कोई पदार्थ डालकर उसकी शेप को चेंज कर सकते हो या उसकी कोई शेप बना सकते हो। अब मोल्ड की स्पेलिंग होती है ब्रिटिश में M O U L D और American में होती है एम ओ एल डी।
नेक्स्ट है plough P L O U G H plough यानी हल। खेत में जो हल चलाया जाता है, उसे कहते हैं प्लो और American इसकी स्पेलिंग लिखते हैं P L O W. Next word है प्रोग्राम। अब प्रोग्राम की ब्रिटिश स्पेलिंग है P R O G R A double M E और American इसकी स्पेलिंग लिखते हैं P R O G R A M, programme. Friends, next है डिफेंस। डिफेंस की स्पेलिंग है D E F E N C E और Americans इसकी स्पेलिंग लिखते हैं D E F E N S E. Defence यानी रक्षा करना। नेक्स्ट वर्ड है लाइसेंस। लाइसेंस की ब्रिटिश स्पेलिंग होती है L I C E N C E और Americans इसकी स्पेलिंग लिखते हैं L I C E N S E. अगला शब्द है प्रैक्टिस। देखिए यहाँ पर भी वही हो रहा है। प्रैक्टिस में भी ब्रिटिश स्पेलिंग में पीछे सी ई आ रहा है और American स्पेलिंग में एस ई आ रहा है। अगला वर्ड है ऑफेंस। ऑफेंस यानी कुछ गलत करना। ऑफेंस की स्पेलिंग ब्रिटिश स्पेलिंग में है सी ई पीछे और American स्पेलिंग में है एस ई। बोलने का तरीका सेम है। नेक्स्ट शब्द है वुलन। वुलन यानी ऊनी, जो ऊन से बना हुआ है, उसकी स्पेलिंग है W double O double L E N British में और American में W double O L E N. अगला शब्द है cosy, C O S Y, cosy यानी कंफर्टेबल। अब ब्रिटिश स्पेलिंग है सी ओ एस वाई और American स्पेलिंग है सी ओ जेड वाई। आइए आगे देखते हैं, ये पैटर्न आगे भी देखने को मिलेगा। तो अभी हमने एक और पैटर्न सीख लिया जहाँ पे पीछे सी ई आ रहा था बहुत सारी स्पेलिंग्स में ब्रिटिश में और American में एस ई आ रहा था। नेक्स्ट है मैडम। मैडम की ब्रिटिश स्पेलिंग है एम ए डी ए एम और American स्पेलिंग है एम ए ए एन। वो सिर्फ बोलते हैं मैम। नेक्स्ट है sulphur, S U L P H U R, sulphur यानी गंधक। अब सल्फर की ब्रिटिश स्पेलिंग तो आपको आ गई S U L P H U R, पर American स्पेलिंग है S U L F U R. आगे और देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है मैक्सिमाइज। अब मैक्सिमाइज की ब्रिटिश स्पेलिंग है M A X I M I S E, पर American स्पेलिंग में पीछे जेड ई आ रहा है।
अब कंप्यूटर में भी आप मैक्सिमाइज और मिनिमाइज करते हैं विंडो को, उसमें ध्यान दीजिएगा हमेशा पीछे स्पेलिंग में जेड ई होता है, क्योंकि विंडोज़ एक American कंपनी है, वो एस ई वाली स्पेलिंग को गलत बताएगी। अभी जब ये चैप्टर मैंने शुरू किया था तो मैंने आपको कलर की स्पेलिंग बताई थी C O L O U R. ये तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, पर आप यही स्पेलिंग अगर कंप्यूटर में टाइप करोगे तो आप C O L O U R लिखने पर देखोगे नीचे रेड कलर से जिगजैग आएगा, यानी कंप्यूटर इसको गलत स्पेलिंग बताएगा। अब ये इसलिए हो रहा है क्योंकि वो American तरीके को फॉलो कर रहा है। नेक्स्ट वर्ड है रिकॉग्नाइज। रिकॉग्नाइज यानी पहचानना। अब रिकॉग्नाइज में पीछे एस ई आता है ब्रिटिश स्पेलिंग में और American स्पेलिंग में आता है जेड ई। नेक्स्ट वर्ड है मैस्मराइज। मैस्मराइज कर देना यानी हिप्नोटाइज कर देना, मंत्रमुग्ध कर देना। इसके लिए American स्पेलिंग में पीछे जेड ई आ रहा है। मैस्मराइज, जैसे हम कह सकते हैं योर आईज आर मैस्मराइजिंग, तुम्हारी आंखें मंत्रमुग्ध करने वाली हैं। अगला शब्द है फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर यानी उर्वरक। अब इसकी ब्रिटिश स्पेलिंग में एस आ रहा है पर American स्पेलिंग में जेड आ रहा है। एक और वर्ड है एनालाइज। एनालाइज करना यानी विश्लेषण करना। एनालाइज की ब्रिटिश स्पेलिंग में आएगा एस ई और American स्पेलिंग में आएगा जेड ई। दोनों ही स्पेलिंग सही हैं, बस एक ब्रिटिश बोलते हैं और एक American बोलते हैं। अब आप पूछेंगे तो सर हम क्या बोलें? वैसे आपको ब्रिटिश फॉलो करना चाहिए, बट मैं तो कहूँगा कुछ भी बोलें पर बोलें। इसी तरीके से देखिए सेंटर की स्पेलिंग में काफ़ी बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि C E N T R E सही है या ई आर सही है, तो दोनों ही सही हैं। डिक्शनरी में आपको ये दोनों ही स्पेलिंग मिलेंगी। सेंटर यानी केंद्र। इसी प्रकार से लीटर, लीटर की भी दोनों ही स्पेलिंग सही हैं, बिल्कुल एक जैसे पैटर्न में आ रहा है ये डिफरेंस। ऐसे ही metre, M E T R E भी सही है और M E T E R भी सही है। नेक्स्ट है फाइबर। फाइबर यानी रेशा। F I B R E British तरीका है लिखने का और F I B E R American तरीका है। नेक्स्ट वर्ड है स्केप्टिकल। स्केप्टिकल यानी जिस पर शक हो, डाउट हो। देखिए ब्रिटिश स्पेलिंग में आ रहा है एस सी और American स्पेलिंग में आ रहा है एस के।
सो फ्रेंड्स, ये थे कुछ ब्रिटिश और American स्पेलिंग्स के डिफरेंस। मैं फिर लौटूंगा एक और वीडियो के साथ जहां पर ब्रिटिश और American में कुछ और डिफरेंसेस हम लोग डिस्कस करेंगे। यदि चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। यदि हमारा काम पसंद आया तो इसे जल्दी से एक थम्स अप दें और कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक दें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किस तरह के वीडियो आगे चाह रहे हैं। जल्दी फिर मिलेंगे एक और टॉपिक के साथ। Thank you so much. Prateek Tanwar को दें इजाज़त। Thank you.